Pawan Singh कैसे बने एक brand? Pawan Singh को छोड़कर कोई और नहीं है Bhojpuri में brand. आज ऐसी एक Brand Value आपको समझा देंगे जो कि हर एक छोटा सा भी सुपरस्टार हो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ये Brand Value क्या होता है, Brand Value आज आपको ये समझ आ जाएगा। सबसे पहले तो आप लोग brand का मतलब समझ लीजिए। Brand का मतलब कभी भी brand कभी किसी दूसरे का कॉपी नहीं करता। जैसे कि अभी Coca Cola song globally trend कर रहा था, ऑलमोस्ट सारे सिंगरों ने उस गाने का ट्यून को कॉपी किया और नए नए गाने को रिलीज किया और कुछ गाने तो चले भी, लेकिन Pawan Singh जो है ना वो कभी कॉपी नहीं किए, चाहे वो आज हो चाहे वो पहले भी। Brand कभी कॉपी नहीं करता, ये बात जान लो। Brand का कॉपी लोग करते हैं, जैसे एडिडास brand है ना, तो देख लेना उसका कॉपी ए बी बास है, देख लेना आप लोग। आप ओरिजिनल रहोगे तो कितना सारा फायदा है आपको पता है। पहले तो आपको लोग भरपूर इज्जत करेंगे, आपके गाने का लोग वेट करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि जब भी ये लाएगा कुछ अलग ही रहेगा, ओरिजिनल लाएगा, तो आपके गाने को लोग वेट करेंगे आपके गाने का। ये नहीं कि भाई जो कुछ भी रिलीज कर दिए, जो गाना साला हमको अच्छा नहीं लग रहा है वो ऑडियंस को क्या पसंद आएगा, वो भी रिलीज कर दे रहे हैं। ऐसा तो नहीं करना चाहिए किसी भी सिंगर को। आपको अगर वो गाना पसंद नहीं आ रहा है तो आप कैसे एक्सेप्ट कर सकते हो कि ऑडियंस को वो गाना पसंद आएगा?
मतलब कुछ भी।
आप एक गाना कॉपी करते हो, लेकिन आपके ऑडियंस चाहे कितने भी देखने वाले हो, सौ भी देखने वाले ऑडियंस हो ना, तो उन्हें आपके ऊपर विश्वास होना चाहिए। एक सुपरस्टार के ऊपर उसको देखने वाले का कितना ज़्यादा विश्वास होना ज़रूरी है ये आप सोच भी नहीं सकते हो। अगर आप जिसे देखते हो उसको कोई गाली देगा तो ऑफकोर्स आपको बुरा लगेगा, आप उसका विरोध भी करोगे,
जान दे देंगे इसके लिए। क्या बात कर रहे हो आप?
लेकिन कब तक? वही आपको पता चलेगा कि मेरा ही सुपरस्टार, मुझ मैं जिसको देखता हूँ वही वही गलत काम कर रहा है, तो कितने बार आप सपोर्ट करोगे? एक बार करोगे, दो बार करोगे यार, और लिख के देता हूँ मैं, तीसरी बार आप घंटा आपको फर्क नहीं पड़ेगा कि वो मरे या फिर जिए, आप उसके गाने से बस इंजॉय करके निकल लोगे, उसको आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उसके बाद कि वो लोग उसको क्या बोल रहे हैं क्या नहीं, बस आप इंजॉय करोगे और निकल लोगे। मैं ये लिख के देता हूँ, आप ऐसा ही करोगे। और आपको पता है कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो जात के नाम पर उसको इतना सपोर्ट करते हैं कि वो रेप भी कर देगा ना तो भी उसको सपोर्ट करेंगे।
कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?
भैया गुनहगार के नाम के पीछे अगर आपके जात का नाम जुड़ा होगा तो उससे आपका जात का नाम खराब ही होगा, ना कि बढ़िया।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
आपके जात को अगर दूसरे जात वाले आपके जात की बड़ाई करें तब आप समझिए कि मेरा जात अच्छा है और हम अच्छे हैं। आप ये ध्यान रखना, एक के चलते वो पूरा टाइटल बदनाम होता है। ओके, डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक होगा, जाइए और अपने सनप्रीत भाई को थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए। ओके, सो उम्मीद है वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक, चैनल की सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।